Hello students, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो स्टूडेंट्स, class 11th Hornbill book के पोएम नंबर 3 है the voice of the rain. इसके हम Think It Out से कुछ क्वेश्चन एंड आंसर्स को आज यहाँ कवर करेंगे। तो ये आपके टेक्स्ट बुक के सॉल्यूशन है स्टूडेंट्स। तो स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन है, what does the phrase strange to tell means, कि जो वाक्य है स्ट्रेंज टू टेल, इसका क्या मतलब है, यानी कि बताने के लिए अजीब। तो इसका क्या मीनिंग है इस वाक्य में? तो आंसर है the phrase strange to tell means that it was very strange when poet asked the question to rain. अब ये जो वाक्य है कि बताने में बड़ा अजीब, इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि ये बड़ा ही अजीब था कि जब कवि ने एक क्वेश्चन किया बारिश के साथ, that the inanimated rain replied to him like human beings. तब जो एनिमेटेड चीज़ें जो होती हैं, जो जीवित चीज़ें होती हैं, वो तो हमें आंसर दे सकती हैं, लेकिन बारिश क्योंकि एक निर्जीव वस्तु के रूप में आती है, तो उसने जब पोएट के इस आंसर का जवाब बिल्कुल इंसानों की तरह दिया, तो ये जो है स्ट्रेंज टू टेल यहाँ पर इस चीज़ को रेफर करता है। When the poet asked the rain who art thou, जबकि कवि ने बारिश से ये पूछा कि तुम कौन हो, the rain replied I am the poem of earth. तब बारिश ने उसको ये जवाब दिया कि मैं इस धरती की कविता हूँ। तो ये स्ट्रेंज टू टेल यहाँ पर इसी का मतलब है कि जब कवि एक निर्जीव बारिश से पूछ लेता है कि तुम कौन हो, तो बारिश उसे बिल्कुल इंसानी आवाज़ में जवाब देती है कि मैं धरती की कविता हूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है student, list the pairs of opposites found in the poem, कि इस पोएम के अंदर जो ऑपोजिट वर्ड साथ साथ आए हुए हैं उनको लिस्ट कीजिए। तो आंसर है number 1 rise descend. Rise का मतलब होता है ऊपर की साइड उठना और डिसेंड का मतलब होता है नीचे गिरना। तो ये दोनों ऑपोजिट वर्ड हैं और साथ साथ यूज हुए हैं। दूसरा जो पेयर है वो है डे एंड नाइट, यानी कि दिन और रात, ये भी एकदम ऑपोजिट वर्ड है और एक दूसरे के साथ ये पेयर यूज हुआ है। और तीसरा है रेक्ट एंड अनरेक्ट, और रेक्ट का मतलब होता है कि परवाह की जाना और अनरेक्ट का मतलब होता है कि किसी बात की परवाह ना करना, यानी कि परवाह किया जाना और परवाह ना करना, ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट हैं और ये पेयर यहाँ पर एक साथ यूज़ हुआ है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है notice the sentence pattern in the following, कि जो नीचे लिखे हुए सेंटेंस है इनके आप पैटर्न के ऊपर ध्यान दीजिए। Rewrite the sentences in prose, और इन सेंटेंसेस को आप दोबारा से लिखिए, इनको गद्य में बनाकर आप इसको दोबारा से लिखिए। तो पहला सेंटेंस है and who art thou said I to the soft falling shower.
तुम कौन हो मैंने कहा नरम गिरती हुई फुवार से। तो पहले ये सेंटेंस आपको दिया हुआ है, इसको आपने रीराइट करके लिखना है। तो रीराइट करके इसको कैसे लिखेंगे? I said to the soft falling shower who are you, कि मैंने नरम गिरती हुई फुवार से कहा कि तुम कौन हो। तो स्टूडेंट्स मीनिंग वही है, लेकिन इसको लिखने का तरीका चेंज कर दिया है। तो नेक्स्ट सेंटेंस है I am the poem of earth said the voice of the rain, कि मैं धरती की कविता हूँ, बारिश की आवाज़ ने कहा। तो इसको हम रीराइट करके लिखते हैं the voice of the rain said I am the poem of earth, कि बारिश की आवाज़ ने कहा मैं धरती की कविता हूँ। तो पढ़ते हैं नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। तो नेक्स्ट सेंटेंस है एटर्नल आई राइज, कि मैं शाश्वत उठा। इस सेंटेंस को हम रीराइट करके स्टूडेंट्स लिखेंगे आई राइज एटर्नली, कि मैं सदा के लिए उठा। तो पढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नेक्स्ट सेंटेंस है for song duly with love returns, कि गाने के लिए विधिवत प्यार लौटता है। तो इसको हम रीराइट करके लिखते हैं for song returns duly with love, कि गाने के लिए जो गाना है वो प्यार के साथ वापस लौटता है। तो क्या मतलब है कि जो गाना है एक राइटर जब उसको अपने दिल से लिखता है तो वही गाना दुनिया भर में घूमकर लोगों का प्यार समेटता है और उस प्यार के साथ वो वापस अपने जन्मदाता के पास आ जाता है। तो स्टूडेंट्स हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है why are the last two lines put within brackets, की कविता की जो लास्ट टू लाइंस है उनको ब्रैकेट में क्यों रखा गया है। तो आंसर है the last two lines contain a comment about music and its cycle, की कविता की जो लास्ट दो लाइंस है वो एक्चुअली में जो म्यूजिक और उसका जो साइकिल है इसके ऊपर कमेंट इसके ऊपर किया गया है कि किस तरीके से एक गाना लेखक के हृदय से बनता है, पूरी दुनिया में घूमता है, कोई चाहे उसे पसंद करता है कोई पसंद नहीं करता है, लेकिन फिर भी वो एक लोगों का प्यार लेके वापस अपने जन्मदाता के पास आ जाता है और अपने जन्मदाता को यानी कि राइटर को एक अवार्ड के रूप में वो प्यार रिसीव होता है। तो ये जो लास्ट लाइन्स है स्टूडेंट्स इस पोएम की, ये गाने और इसके साइकिल को लेकर बुनी गई है। In the first two lines the poet ask the rain who are you. अब पहली दो लाइंस में तो जो कवि है वो बारिश से ये पूछता है कि तुम कौन हो, and in the remaining lines the rain answers him, और बाद की लाइंस में जो बारिश है वो पोएट को उसके आंसर्स के जवाब देती है। The cycle of song is put within brackets to mark the difference in speakers but similarity in content which they are talking. अब जो लास्ट के दो जो दो लाइनें हैं स्टूडेंट्स, इसमें सॉन्ग के साइकिल को दिखाया गया है। तो अब इसमें डिफरेंस रहे स्पीकर्स में और सिमिलैरिटी रहे कंटेंट में, क्योंकि बारिश अपनी कहानी उसे बता रही है, अपनी जर्नी उसे बता रही है कि वो किस तरीके से धरती से पैदा होती है, बादल बनती है और वर्षा का रूप लेके दोबारा अपनी धरती पर वापस आती है। इसी तरीके से एक गाना जहाँ से चलता है प्यार के साथ वापस वहीं पर आ जाता है। तो ये दोनों एक अलग-अलग चीज़ हो जाती हैं, लेकिन कंटेंट में सिमिलैरिटी रहे और डिफरेंस रहे स्पीकर्स में, इसी वजह से इस गाने के जो साइकिल को लास्ट में ब्रैकेट में डाल दिया गया है। तो स्टूडेंट उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.